तो जैसे कि दोस्तो बजार में लॉंच होने वारी है ये जबरदस्त इलेक्ट्रिक कार फुल चार्ज में चलेगी 300 कीमी तो वीडियो को पूरा अन तक जरूर देखिएगा ताकि आप सभी जान पाए फीचर्स और कीमत के बारे में तो जैसे कि दोस्तो कंपनी बिक्री बढ़ाने के लिए आटो मोबाइल कंपनिया गाडियों की लॉंचिंग अपने ग्राकों के लिए बाजारों में करती रहती है चीन की आटो मोबाइल मार्किट में नई इलेक्ट्रिक कार मेलपी 30X को लॉंच कप का कर दिया गया था अब स दुनिया भर में इलेक्ट्रिक कारों की डिमांड बढ़तीवी नजरारी है हालकि आधिकारिक इलेक्ट्रिक कारों की कीमत पैटोल या डीजल गाडियों के मुकाबले काफी महंगी और ज्यादा रखी जाती है ऐसे में दोस्तों मेलपी 30X इलेक्ट्रिक कार बजार में तहल का सबसे ज़्यादा पॉपलर सेग्मेंट माना जाता है ये कार चार वीरिंट और पांच कल्लोर आप्शन के साथ भारतिय बजार में हम सभी के लिए पेश करी जाएगी इसका डूल टोन आप्शन काफी हद तक टाटा नेक्सा की याद हम सभी को दिलाने वाला है तो मेलप 30X इलेक्रिक कार में आपको 95 PSP की इलेक्रिक मोटर देखने को मिलती है कंपनी का दावा है कि ये कार फुल चार्ज होने के बाद 306 कीमी की दूरी अराम से तैग कर सकती है कार की बैटरी फास चार्जिंग की सुविधा को भी सपोर्ट करती है ये फास चार्जिंग दोस्तो अन्य फीचर्स की बात करें तो इसमें आपको LED लाइट्स फ्यूल डिजिटल इंस्टूमेंट कंसोल और क्लाइमेंट कंट्रोल और GKUI इन्फो टेक्मेंट सिस्टम को और फ्लैट बोनट श्टेरिंग वील जैसी सुविधाओं को मिराया गया है कार के टॉफ वीरेंट पे का फैसला चीनने कर लिया है मैपी 300X की ग्रील से लेकर हैट लैंप्स और बोनट तक टाटा नेक्सा फैसलिव जैसे ही लगते है बता दे कि इस डिजाइन वाली टाटा नेक्सा इवी भारत की सबसे जस्तिकार अभी तक मानी जाती थी मगर दोस्तों मैपी 30X को आने के उसकी कीमत मात्र 3.50 लैक रुपीस स्टार्टिंग रखी है अगर इसके टॉफ फीरेंट की बात करें जिसमें आप सभी को सन रूफ की सुविता देखने को मिलने वाली है उसकी कीमत मात्र 4.60 लैक रुपीस रखी गई है तो दोस्तों फाइनली अब आने वाला है मार्किट में तहलका और भजा क्योंकि मैंपी 30X लैक्ट्रिक कार हम सभी के लिए लौच जल्दी होने वाली है और बने रहिएगा इसी तरीके से चैनल के साथ ताकि आप सभी को नई नई कारों की अपडेट यहां पर रोजाना मिलती है तो वीडियो पसंद आये तो दोस्तों वीड इंबॉक्स में बताना बिल्कुल मत बुलिएगा मिलेगे दोस्तों में आपसे नेक्स वीडियो में लगूनेगे